नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो देखिए, इस वीडियो में हम लोग राष्ट्रीय केमिकल और फर्टिलाइजर्स लिमिटेड की तरफ से जो वैकेंसी निकाली गई है तो उसके रिगार्डिंग बहुत से लोगों ने इसके सिलेबस के रिगार्डिंग जो है क्वेश्चन पूछा था कि सर इसका क्या सिलेबस हो सकता है। तो देखिए, सिलेबस जो है तो इसका कोई भी ऑफिशियली नहीं दिया गया है, बट जो है पैटर्न के अकॉर्डिंग जितने भी आजकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो भी पी एस यू वगैरह होते हैं, तो उनको देखते हुए हमने यहाँ पे जो है EXPECTED SYLLABUS तैयार किया हुआ है। तो यही चीज़ हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। तो देखिए, जैसे कि मैंने आपको एग्जाम पैटर्न के बारे में प्रीवियस वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि जिसमें आपके क्वेश्चन कौन-कौन से सेक्शन से आपके आने वाले हैं, तो यहाँ पे जो है एक बार हम लोग फिर से इसको देख लेते हैं। इसके बेसिस पे जो है हम आपको बताएंगे कि इन सब्जेक्ट से आपको जो है कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़ने चाहिए, तो फिर जो है आप लोग तैयारी कर सकते हैं उसके अकॉर्डिंग। तो देखिए, क्वेश्चन जो इसमें आपका पूछा जाएगा तो दो सेक्शन आपके, एक तो आपका जैसे डिसिप्लिन से रिलेवेंट यानी कि जो टेक्निकल जो भी सब्जेक्ट आपका होगा तो उनसे जो है नंबर ऑफ क्वेश्चन पचास रहेंगे, लेकिन जो मार्क्स रहेंगे तो वो एक क्वेश्चन दो मार्क्स का रहेगा। तो इस तरीके से हंड्रेड मार्क्स का आपका हो गया। और बाकी जो नॉन टेक्निकल पोर्शन आपका है जिसमें कि general awareness, quantitative aptitude, general English और लॉजिकल रीजनिंग रहेगा, तो ये जो है टोटल आपके पचास क्वेश्चन इसमें रहेंगे आपके, और नंबर ऑफ मार्क्स जो है तो वो आपका फिफ्टी मार्क्स का रहेंगे। तो यानी कि एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहेगा। और टोटल टाइम आपके पास कितना है, नाइन्टी मिनट्स का है। और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितना है तो सौ क्वेश्चन है, और टाइम कितना है, नब्बे मिनट्स का है। तो इस तरीके से आप मान के चलिए कि जो क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा तो वो आपका उतना ज़्यादा हाई लेंदी नहीं रहेंगे आपके, वो सिंपल ही आपका रहेगा जो कि और भी एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे कि आपने अभी फ़िलहाल ही में कोल इंडिया का यदि आपने दिया होगा, और इसके अलावा जो भी डी एम आर सी के एग्ज़ाम होते हैं तो उनमें जिस टाइप के जो भी नॉन टेक्निकल पोर्शन के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, मैथ का, रीजनिंग का, या फिर जो भी इंग्लिश का रहता है, तो वही लेवल आप इसमें भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमने जो है यहाँ पे बनाया हुआ है EXPECTED SYLLABUS यहाँ पे। तो आप जैसे कि हम यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं जनरल अवेयरनेस की। तो देखिए, जो जनरल अवेयरनेस में जो सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब कि जो क्वेश्चन सेटअप किए जाते हैं कोई भी एग्जाम में हो, तो उसमें से आपका जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी और इसके साथ में जो इकोनॉमी है और इसके साथ में जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, पॉलिटी जो पोर्शन हो गया, तो इनसे तो क्वेश्चन आपका उसमें से लगभग लगभग जो है पाँच से छः क्वेश्चन तो रहते ही हैं आपके। और आप जानते हैं कि इसमें आपका जैसे पचास क्वेश्चन नॉन टेक्निकल आपके आने वाले हैं, लेकिन इसमें डिवीजन नहीं दिया गया है कि जनरल अवेयरनेस का आपका कितना आएगा। तो आप जो है मान के चलिए कि जनरल अवेयरनेस से आपका जो है पंद्रह क्वेश्चन आपको इसमें से देखने को मिल सकता है। तो पंद्रह क्वेश्चन में से जो है आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी और कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि जो इंडियन पॉलिटी है, तो इनसे जो है तो मिला जुला के आप आठ से दस क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इन तीनों, इन चारों जो सब्जेक्ट है इसमें से आपको मिल जाएगा। इसके अलावे जो आपका जैसे करंट अफेयर का हो गया, तो करंट अफेयर भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका, तो इनसे भी आपको चार से पाँच क्वेश्चन आपको जो है देखने को मिल सकता है एग्जाम में। तो बाकी ये सारा यदि आप लोग जैसे उतना अच्छे से नहीं भी तैयारी करते हैं जितना हम आपको बताएंगे उतना भी यदि आप कर लेते हैं तो इन सभी का आपको काम चल जाएगा। लेकिन जो करंट अफेयर है तो इसको आपको काफ़ी अच्छे से पढ़ना होगा, क्योंकि देखिए आजकल के जितने भी एग्जाम्स होते हैं तो उनमें जो है करंट अफेयर को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है। करंट अफेयर में जितने भी टॉपिक्स होते हैं जैसे अवार्ड्स हो गया, इसके अलावा जो भी अपॉइंटमेंट्स होते हैं मेजर, या फिर जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड अवार्ड्स हो गए, या फिर जो रैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, या फिर जो ट्रॉफीज़ वगैरह जो रहते हैं, या फिर जो कोई भी ब्रांड एम्बेसडर का लिस्ट हो गया, तो इन सारे जो टॉपिक्स होते हैं तो ये मेजर हाईलाइटेड रहते हैं जो कि पूछा जाता है करंट अफेयर्स में। और साथ में नेशनल और इंटरनेशनल के जो भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स होते हैं तो उनसे भी आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। तो करंट अफेयर्स के लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, हम आपको जो है एक अपडेटेड पीडीएफ जो है प्रोवाइड आपको कर देंगे हम एग्जाम से आपको बीस दिन या पंद्रह दिन पहले, जिससे कि आपका काफ़ी अच्छे से तैयारी आपका हो जाएगा और आपको कोई भी पोर्शन जो है उसमें छूटेगा नहीं करंट अफेयर्स का। हम लगभग सारे पोर्शन को कवर करते हुए जो है आपको हम प्रोवाइड कर देंगे, तो आपको करंट अफेयर्स को उतनी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि आप अपने तरफ से भी स्टडी करते रहिए, बाकी हम तो आपको प्रोवाइड इसका करेंगे ही करेंगे। और बाकी रह गया आपका जैसे इसमें ज्योग्राफी, हिस्ट्री और इकोनॉमी और पॉलिटी का, तो आप जानते हैं कि ये सारा बहुत ही वास्ट सेक्शन है, इतना इजी नहीं है कि सभी को आप लोग अच्छे से अभी अगर आप पढ़ने बैठे तो कवर कर सके इसको। तो हम क्या करेंगे कि आपको जो है इनसे जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स होंगे तो हम आपको इसका इनका वीडियो प्रोवाइड करेंगे और साथ में जो है इनका क्वेश्चन भी आपके साथ हम लाएंगे यहाँ पे अपने चैनल पे, तो आप लोग जो है उसको ज़रूर देखना। और उसके बाद फिर हम लोग क्वेश्चन सीरीज भी करेंगे, तो जिससे कि आपका क्या होगा कि जो कॉन्सेप्ट है और साथ में क्वेश्चन जो है तो वो दोनों प्रैक्टिस आपका हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है आपका तैयारी अच्छा हो जाएगा। इसके अलावा देखिए और भी कुछ पोर्शन इसमें से पूछे जाते हैं आपके, जैसे साइंस से कुछ important topic, arts and culture से रिलेटेड, स्पोर्ट्स से रिलेटेड, इसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट डेज होते हैं, फिर इसके बाद कुछ स्टैटिक जीके होते हैं जैसे नेशनल पार्क हो गया, मोनूमेंट्स हो गया, इसके अलावा जितने भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के जो हेडक्वार्टर्स होते हैं या फिर जो बुक्स एंड ऑथर्स होते हैं, तो इन सभी टॉपिक से भी आप एक से दो क्वेश्चन जो है एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो इतना सारा चीज़ यदि आप लोग पढ़ लेते हैं तो जनरल अवेयरनेस का पोर्शन जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो हम आपको कोशिश करेंगे कि आपको जो है इनका लेक्चर्स प्रोवाइड करें जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है इन सभी में से, क्योंकि पूरा सब्जेक्ट जो है यदि आप पढ़ने जाइएगा तो ये पॉसिबल तो नहीं है कि आप लोग पूरा अच्छे से इसको कवर कर सके। हालांकि ये आप कर सकते हैं कि इनका इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हाईलाइटेड रहते हैं जिनसे क्वेश्चन आते रहता है तो वो चीज़ आप लोग ज़रूर पढ़ सकते हैं। तो उसके लिए जो है हम आपको हेल्प करेंगे।
और रह गया करंट अफेयर का, तो ये तो एक अलग सेक्शन ही आप मान के चलिए, इनको भी आपको अच्छे से पढ़ के जाना होगा। अब देखिए यहाँ पे हम बात करते हैं कि बुक या फिर सोर्स आपको कहाँ से स्टडी करना चाहिए जनरल अवेयरनेस का। तो इसके लिए आप जीके का मनोहर पांडे की एक बुक आती है, तो ये पतली सी बुक आती है इसकी, तो इसको जो है आप पढ़ सकते हैं। इसमें आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी जो है ये तीन पोर्शन जो है आपका ईजिली कवर हो जाएगा और बहुत ही जल्द आप इसको फिनिश भी कर दीजिएगा। फिर उस वहीं पे हम करंट अफेयर्स की बात करते हैं, तो इसके लिए आप स्पीडी पब्लिकेशन का बुक इससे आप पढ़ सकते हैं, या फिर जो है करंट अफेयर के जो मेरा नोट्स रहेगा वो भी सफिशिएंट रहेगा, तो उनसे आपका काफ़ी अच्छे से तैयारी हो जाएगा। और इसके अलावा जो जीके जीएस का वीडियो जो हम आपको प्रोवाइड करेंगे और नोट जो हम देंगे आपको, तो उसको भी आप देख सकते हैं। हालांकि हमने देखिए कोल इंडिया लिमिटेड के लिए ऑलरेडी इसका वीडियो बना चुके हैं हम, तो आप उनको भी देख सकते हैं, तो उनसे भी आपका तैयारी जो है हो जाएगा जनरल अवेयरनेस का। अब वहीं पे हम बात करते हैं आपका जैसे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का है, तो देखिए इसमें भी बहुत सारे इसमें सब इसमें भी बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इनसे भी आपका क्वेश्चन जो है तो 10 से 12 क्वेश्चन, 10 12 13 क्वेश्चन आपके रहेंगे इस एग्जाम में भी, क्योंकि 50 क्वेश्चन आपके हैं तो ज़रूर आपका एप्टीट्यूड से भी जो है 12-13 क्वेश्चन आपको मिलेंगे ही देखने को। तो इसमें से जो मेजर टॉपिक्स जो पूछे जाते हैं क्वेश्चन एग्जाम में आपके, तो इसमें जैसे आपका नंबर सीरीज और नंबर सिस्टम हो गया, तो इनसे तो एक दो क्वेश्चन तो रहता ही है एग्जाम में। इसके अलावा जैसे परसेंटेज का क्वेश्चन हो गया, सिंप्लीफिकेशन से क्वेश्चन आपका में भी आ सकता है, लेकिन ये कोई उतना ज़्यादा डेप्थ में पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है आपका, ऐसे भी आप लोग इसको कर सकते हैं अपने से भी। इसके अलावा जैसे एवरेज से क्वेश्चन हो गया, टाइम एंड वर्क से हो गया, टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का हो गया। फिर देखिए प्रोबेबिलिटी आपका ये उतना चांसेस नहीं है इसका आने का, लेकिन जो है क्वेश्चन आपका जैसे उसमें थोड़ा सा वो ऐड करके पूछ सकते हैं। इसके अलावा जैसे आपके प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन आपका हो गया, तो इनसे पूछ सकता है। फिर सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन का हो गया। इसके अलावा जैसे सर्ट्स और इंडाइसिस का आपका हो गया, बोट्स एंड स्ट्रीम का और पाइप्स एंड सिस्टम का। तो ये सारे जो टॉपिक्स आपके हैं तो ये मेजरली है जो हमने यहाँ पे आपको बताया हुआ है। इसमें जो है आप ये सारे टॉपिक्स को आप जैसे परमुटेशन कॉम्बिनेशन को या फिर क्वाड्रेटिक इक्वेशन को, इनको आप जैसे नेग्लेक्ट भी कर सकते हैं यहाँ पे, लेकिन ये जो मेजर टॉपिक जो पूछे जाते हैं तो इनको आप लोग ज़रूर पढ़ के चले जाना, क्योंकि इनसे क्वेश्चन आपको ज़रूर एग्जाम में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा जो मिक्सचर एलिगेशन के होते हैं और कुछ मेंसुरेशन के क्वेश्चन आपके रहेंगे एग्जाम में, तो ये सिंपली फार्मूला बेस्ड रहते हैं। यदि मेंसुरेशन का क्वेश्चन यदि आपका आता है तो, तो इतना तो आप लोग जो है ज़रूर करके चले जाना, और साथ में टेस्ट सीरीज भी आप लोग ज़रूर लगाना इसका। हम कोशिश करेंगे कि नॉन टेक्निकल का जो है आपको हम टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करें जो कि ऑनलाइन इंटरफेस जैसा आपका हो, जो आपको वहाँ पे एग्जाम में रियल में फेस करना रहेगा। तो इससे आपका जो है तैयारी अच्छा हो जाएगा और आपको टाइम का भी लिमिट जो रहता है तो वो भी आपको पता चल जाएगा। तो आप अगर जैसे बुक फॉलो करना चाहते हैं इसके लिए प्रैक्टिस करने के लिए, तो इसके लिए जो है फास्ट ट्रैक अरिहंत पब्लिकेशन की एक बुक आती है, तो इनसे आपका काफ़ी अच्छे से तैयारी हो जाएगा और इसमें क्वेश्चन भी बहुत सारा दिया हुआ है, तो आपका प्रैक्टिस काफ़ी अच्छे से हो जाएगा मैथ का, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड मतलब कि जो भी आपके हैं इसमें से। और प्रैक्टिस के लिए आप लोग एसएससी के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पूछे गए हुए हैं प्री के, तो उसको आप सॉल्व कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए। और बाकी मॉक्स आप लोग ज़रूर लगाइएगा, यानी कि जो टेस्ट सीरीज है तो वो आपको हम प्रोवाइड करेंगे नॉन टेक्निकल का। अब वहीं पे बात आती है आपकी इंग्लिश की, तो देखिए इंग्लिश भी इसमें आपका दिया हुआ है। तो इंग्लिश से जो है आपको यहाँ पे इन सारे टॉपिक्स को ज़रूर पढ़ के जाना चाहिए या फिर इन टॉपिक्स पे आपको फोकस करना चाहिए। तो इसमें आपका जैसे कि ग्रामर और वोकेबलरी बेस्ड जो क्वेश्चंस होते हैं, तो ग्रामर से मतलब जितने भी इंपॉर्टेंट रूल्स होते हैं, जो भी टॉपिक्स होते हैं इसके, तो वो चीज़ आपको लर्न करना होगा, सीखना होगा। इसके अलावा जो स्पोर्टिंग एरर के जो क्वेश्चन आपके रहते हैं, तो ये आपका टोटली जो है ग्रामर के रूल्स के बेसिस पे होते हैं। तो आपको जो है सबसे पहले ग्रामर के जितने भी रूल्स होते हैं, जो भी टॉपिक्स आपके मेजरली जैसे आर्टिकल्स हो गया, इसके अलावा टेंस हो गया, फिर जो इसके बाद जैसे वर्ब हो गया, नाउन हो गया, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट हो गया, तो इन सारे टॉपिक्स को आपको अच्छे से समझना होगा। इनके जो रूल्स होते हैं, जैसे कि किस तरीके से जो है स्पोर्ट आप कर सकते हैं एरर को, तो ये ग्रामर के जो रूल्स होते हैं उसके बेसिस पे है। तो इसमें आपको ज़्यादा डेप्थ में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ये टॉपिक्स जो भी आपके हैं इंपॉर्टेंट जो रूल्स होते हैं स्पॉटिंग एरर के, तो इनका जो है नोट्स हम आपको प्रोवाइड कर देंगे पूरा कंप्लीट, जिसमें कि आपका जितने भी इंपॉर्टेंट रूल्स होते हैं ग्रामर के, तो वो आपको उसमें मिल जाएगा। तो इससे आपको काफ़ी अच्छे से तैयारी हो जाएगी एग्जाम की। और इसके अलावा जो फिल इन द ब्लैंक्स के भी कुछ क्वेश्चंस आपके रहते हैं, तो ये भी आपके मोस्टली ग्रामर बेस्ड ही रहते हैं या फिर प्रीपोजिशन बेस्ड ही रहते हैं आपके, तो इनको आपको अच्छे से समझ के जाना होगा। इसके अलावा जैसे कुछ जम्बल्ड वर्ड बेस्ड क्वेश्चंस आपके रहते हैं, वर्ड आपका जम्बल किया रहेगा, उसको आपको अरेंज करना रहता है एक सीक्वेंस में, तो ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, तो इनको जो है हम आपको प्रोवाइड करेंगे लेक्चर्स इनका। इसके अलावा जैसे कंप्रीहेंशन बेस्ड क्वेश्चंस, इसमें देखिए आने के चांसेस तो कम ही है, लेकिन फिर भी यदि आता है तो वो उतना ज़्यादा टफ नहीं होते हैं, तो उसको आप लोग बिल्कुल ईजिली कर लीजिएगा, क्योंकि उसमें कंप्रीहेंशन आपको पढ़ना रहता है और उसी के बेसिस पे क्वेश्चन आपको जो है करना रहता है। अब वही बात आती है इडियम्स एंड फ्रेजेस की, तो ये देखिए ये इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा है, लगभग हर एक एग्जाम में एक क्वेश्चन इससे पूछे ही जाते हैं। तो हम आपको जो है इंपॉर्टेंट लिस्ट इसका प्रोवाइड कर देंगे, जितने भी इडियम्स एंड फ्रेजेस होते हैं जो कि पूछे जाते हैं। और फिर नेक्स्ट देखिए वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का है, तो ये देखिए वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आपका जो है ये वोकैब पोर्शन में ही आपका आ जाता है, तो ये दोनों में आपका काम आ जाता है, तो इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं, भले क्वेश्चन इससे डायरेक्टली आपको ना देखने को मिले, लेकिन ये वोकैब में आपका काम आ जाता है वहाँ पे। इसके अलावा जैसे कुछ सेंटेंस कंप्लीशन बेस्ड क्वेश्चंस आपके रहते हैं, तो इन जितने भी टॉपिक्स मैंने आपको यहाँ पे बताया हुआ है, तो इनको जो है आपको स्टडी करके जाना होगा। हालांकि इनका जो है हम आपको लेक्चर्स भी प्रोवाइड करेंगे, तो जिससे कि आपका काफ़ी अच्छे से तैयारी हो जाएगा। और देखिए यदि हम बुक की बात करते हैं कि जैसे आपको स्टडी करना है, तो इसके लिए जो है आप लोग मेरे वीडियोस को आप लोग देख सकते हैं, मेरे नोट्स को आप पढ़ सकते हैं जो हमने सी I L के लिए बनाया था वीडियो इंग्लिश का, उनसे आप देख सकते हैं जाके। हालांकि हम आपको और भी जो है वीडियोस प्रोवाइड करेंगे इंग्लिश का। और इसके अलावा बुक यदि आप रेफर करना चाहते हैं तो आप लोग एच एम प्रसाद की एक ऑब्जेक्टिव इंग्लिश की बुक आती है, तो इसमें जो है आपको काफ़ी अच्छे से सारे कंटेंट मिल जाएंगे, जितने भी इंपॉर्टेंट रूल्स होते हैं ग्रामर के, इसके अलावा जो क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हैं इन सारे पोर्शन से, इन सारे टॉपिक से, तो इसमें जो है आपको टॉपिक वाइज वो सारे चीज़ मिल जाएगा। तो इस तरीके से इंग्लिश का जो है आपका काफ़ी अच्छा तैयारी हो जाएगा यदि आप लोग ये सारा चीज़ जो फॉलो करते हैं जो हमने आपको यहाँ पे बताया हुआ है तो। और साथ में टेस्ट सीरीज भी जो है नॉन टेक्निकल का जो है आप लोग उसको भी लगाइए कहीं से भी, और यदि आपको जैसे टाइम मिलता है तो हम आपको भी प्रोवाइड कर कर देंगे आपको टेस्ट सीरीज हम। अब वहीं पे देखिए हम बात करते हैं लॉजिकल रीजनिंग का। तो देखिए जो रीजनिंग के जो टॉपिक्स या क्वेश्चन जो होते हैं इसके, तो ये उतने ज़्यादा टफ नहीं होते हैं। जैसे कि आप बैंकिंग एग्जाम के यदि आपने जैसे दिया होगा तो उसमें क्वेश्चन जो है रीजनिंग के थोड़ा टफ होते हैं, लेकिन बाकी और जो एग्जाम्स होते हैं तो उसमें रीजनिंग के क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं होते हैं। तो इसको आपको कोई स्पेशल इस पर आपको फोकस करने की ज़रूरत उतनी ज़्यादा नहीं है। बस आप लोग नॉर्मली यदि पहले ही से तैयारी किया होगा और यदि आप लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस अगर किए हुए रहते हैं और करते रहते हैं लगातार, तो आपको जो है इसमें कोई स्पेशल स्टडी करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें जो टॉपिक्स जो मेन मेन हैं आपके, जो कि हर एक एग्जाम में लगभग पूछे ही जाते हैं, तो इन सारे टॉपिक्स को आप स्टडी कर सकते हैं। जैसे कि अल्फा न्यूमेरिक सीरीज हो गया, एनालॉजीज हो गया, ब्लड रिलेशंस हो गया, इसके अलावा जैसे कि देखिए कॉज एंड इफेक्ट्स हो गया, क्लॉक्स एंड कैलेंडर्स का तो अब क्वेश्चन जैसे इससे कम ही आते हैं, लेकिन फिर भी ये उतना ज़्यादा टफ भी नहीं होते हैं, बिल्कुल ईजिली आप कर सकते हैं इसको। इसके अलावा जैसे कोडिंग डिकोडिंग हो गया, डेटा सफिशिएंसी का, फिर इसके अलावा डिसीजन मेकिंग और जैसे कि डाइस एंड क्यूब्स के भी क्वेश्चन में भी आपसे पूछे जा सकते हैं। लेकिन जो यहाँ पे और भी जो टॉपिक जो हाईलाइटेड आपके हैं, तो जिसमें से आपका यहाँ पे जैसे ये क्वेश्चन आते हैं आपके डायरेक्शन बेस्ड मैट्रिक्स और फिगर से हो गया, फिगर मैट्रिक्स का हो गया, मिरर एंड वाटर इमेजेस का हो गया, ऑड मैन आउट हो गया, इसके अलावा जैसे पेपर फोल्डिंग का ही, तो ये सारे टॉपिक जो है बिल्कुल आसान होते हैं, कोई ज़्यादा आपको इसमें एक्स्ट्रा स्टडी करने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। बस आप लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहिए और एक बार कॉन्सेप्ट आप लोग जो है यूट्यूब से सीख सकते हैं, आप लोग सर्च करके इन टॉपिक्स को। इसके अलावा और भी टॉपिक्स है जैसे पैटर्न सीरीज और सीक्वेंस का, ranking based question, sitting arrangement question, sitting arrangement के जो क्वेश्चन आपके आएंगे तो ये बिल्कुल सिंपल होते हैं, कोई ज़्यादा टफ नहीं रहेगा, केवल ये दो तीन या लाइन का रहेगा आपका, तो आप लोग बिल्कुल ईजिली बना सकते हैं इसको। इसके अलावा जैसे कुछ एज रिलेटेड प्रॉब्लम रहते हैं इक्वेशन टाइप के, इसके अलावा स्टेटमेंट कंक्लूजन का और कुछ सिलोजिज्म्स टाइप के भी क्वेश्चन आपके मिल मिल सकते हैं देखने को आपको। तो इतना टॉपिक जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है लॉजिकल रीजनिंग के लिए। इसके अलावा आपको और भी कोई जो है ज़्यादा डिटेल्स में आपको कोई पढ़ने की ज़रूरत नहीं है और इसके लिए कोई स्टैंडर्ड कोई बुक फॉलो करने की भी ज़रूरत नहीं है यदि आपने पहले से ही स्टडी किया होगा तो। फिर भी यदि आपको जैसे इसको स्टडी करना है इसके लिए तो आप लोग जो है इस बुक को फॉलो कर सकते हैं। आप लोग ये बुक आपको जैसे एस चंद की बुक है, आर एस अग्रवाल की, तो इससे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। नहीं तो फिर जो है आप लोग बस प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करते रहिए, जितने भी एस एस सी के, सी पी ओ के, सी एच एस एल या जे ई के जो आए हुए हैं प्रीवियस ईयर में, तो उनसे जो आपका ये काफ़ी अच्छा प्रैक्टिस हो जाएगा। और कॉन्सेप्ट के लिए आप लोग यूट्यूब से वीडियो फॉलो कर सकते हैं।
तो इतना यदि आप लोग कर लेते हैं तो जो लॉजिकल रीजनिंग है तो ये भी आपका हो जाएगा। अब जैसे 50 क्वेश्चन आपका है नॉन टेक्निकल में, तो आप मान के चलिए कि इनसे भी आपका 12-13 क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे एग्जाम में आपका। तो लॉजिकल रीजनिंग है, मैथ हो गया आपका, तो इसमें आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं आप लोग। बच गया आपका जैसे, जैसे आपका इंग्लिश का और जीके का, तो इसमें आपको जो है थोड़ा सा अटेंशन देना होगा क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा अनएक्सपेक्टेड रहते हैं इसके। तो ये चीज़ दोनों को हम आपको जो है प्रोवाइड करेंगे लेक्चर इंग्लिश का और जीके का, जिनसे कि आपको काफ़ी मदद मिलेगी एग्जाम को क्रैक करने में। और साथ में जो है नॉन टेक्निकल का हम आपको जो है टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड करेंगे, तो जिनसे कि आपका काफ़ी अच्छे से तैयारी हो जाएगा। और वहीं पे रह गई बात आप बात आपकी डिसिप्लिन रिलेटेड से, यानी कि जो आपके टेक्निकल सब्जेक्ट है तो उसके लिए जो है तो आप लोग जितने भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हुए हैं बाकी और एग्जाम के, जैसे कोल इंडिया का हो गया, एसएससी जेई का हो गया, या फिर और भी जो पीएसयू होते हैं जिनमें कि आप क्वेश्चन पूछे गए हुए हैं, तो उनको आप सॉल्व करते रहिए, उन्हीं को प्रैक्टिस करते रहिए और याद करते रहिए। और साथ में जो भी नोट्स आपने बनाया होगा या फिर जो भी आपके कोचिंग्स वगैरह के जो भी नोट्स होंगे तो उनको जो है आप लोग पढ़ते रहिए। तो इससे क्या होगा, क्वेश्चन देखिए क्या होता है कि सभी लोग जो है इधर उधर से ही कॉपी करके आपको देते हैं, चाहे वो एग्जाम में हो या फिर कोई और भी कोई भी हो। तो सभी क्वेश्चन को वो नहीं है कि वो एक, एक एक्सपेरिमेंट करके वो नया बनाते हैं, वो सभी इधर उधर से ही क्वेश्चन को कॉपी करते हैं। तो आपको जो है एग्जाम में ज़रूर वो सेम टू सेम क्वेश्चन देखने को भी मिल सकता है। तो आप लोग उन्हीं को सॉल्व करते रहिए, तो इनसे आपका टेक्निकल तैयारी हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है आपको यहाँ पे जो है जो भी मेन मेन टॉपिक्स जो इसमें थे वो हमने आपको बता दिया और आपको किस तरीके से स्टडी करना चाहिए। तो यदि आप लोग इतना फॉलो करते हैं तो आप लोग इस एग्ज़ाम को ज़रूर क्रैक कर सकते हैं। और देखिए डेट भी इसमें दे दिया है आपका, जैसे 16 अगस्त का डेट इसमें दिया हुआ है, तो आप लोग इसी डेट को मानते हुए चलिए और स्टडी कीजिए। तो आप लोग जैसे कि आपका आप मान के चलिए कि यहाँ से अभी तक का आपके पास 35 दिन का टाइम है, तो इतना में जो है आप लोग स्मार्ट तरीके से स्टडी करना होगा निकालने के लिए। तो चलिए यदि आपका और भी कोई डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट करना। तब तक के लिए बाय।